जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। आप सभी का आपके चैनल में आपका बहुत स्वागत है और आपका एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जीवन में अच्छे दिन आने से पहले हमें कौन से संकेत मिलते हैं। अगर हम उन संकेतों को जान जाए तो हमें पता लग सकता है बहुत आसानी से कि आने वाला आने वाला जो समय है हमारा अच्छा आने वाला है। क्योंकि इस विषय को लेकर मुझे कई बार कमेंट्स किए जाते हैं कि अच्छे दिन आने से पहले, जीवन में कुछ अच्छा होने से पहले, जीवन में चीज़ों का सही दिशा में जाने से पहले कौन-कौन से ऐसे संकेत मिलते हैं, ये बताया मैं। तो आज इसी विषय पर बात कर लेते हैं। शर्त यह है दोस्तों कि अगर इस वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आपको सही जानकारी मिलेगी। अगर आप अधूरा देखना चाहते हैं तो यहीं से छोड़कर जा सकते हैं। और उससे पहले मैं आपसे एक निवेदन करना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें। कमेंट्स में लिखे ओम नमः शिवाय, भोलेनाथ का कोई सा भी नाम आप लिख सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर मुझसे बात आप करना चाहते हैं, अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लें और बात करें। अब बात आती है मुद्दे पे कि अच्छे दिन आने से पहले ऐसे कौन-कौन से संकेत मिलते हैं। तो इस पूरे सीनेरियो को आप यहाँ से बहुत ध्यान से समझने की आवश्यकता है। सबसे पहली बात है कि जीवन में कभी भी अच्छा वक्त हाथ पे हाथ रखकर नहीं आता है। जो लोगों की टेंडेंसी है, जो मानसिकता है कि हम बैठे रहें और अब हमारे जो वक्त है वो अच्छा आ जाए, ऐसा संभव नहीं है। और जो जीवन है ना, उसमें अच्छे दिन बुरे दिन ये चलते रहते हैं। अगर अच्छे दिन ही रहेंगे तो जीवन जीने का कोई मज़ा ही नहीं है, और बुरे दिन रहेंगे तो जीवन जीने का कोई मज़ा ही नहीं। तो अच्छा और बुरा, अप एंड डाउन, ये हमेशा चलता रहेगा, चाहे आप अमीर हो, गरीब हो, आपके पास कुछ हो नहीं हो, या आप किसी भी मुकाम पे क्यों ना हो, ये आपको झेलना पड़ेगा, चाहे अच्छा और बुरा दोनों झेलना पड़ेगा। तो ये जो है हमारी शिक्षा, हमारी मानसिकता और हमारे जो आसपास का वातावरण, उस हिसाब से हमारे अच्छे और बुरे दिन का हम स्वयं आकलन कर लेते हैं। तो इसमें जो मुख्य बात है वो है कर्मठता। आप अपना कर्म सतत करते रहें, वही आपके मन शांति, आपके चित्त शांति और आपके जीवन में जो मूलभूत आवश्यकता है उनकी पूर्ति करेगा। और वही चीज़ आपके जीवन में हमेशा स्थिर और हमेशा चेतन बनी रहेगी। जो आप सोच रहे हैं कि दिन अच्छे आ जाएं या इस तरह की चीज़ें बदल जाए एकदम से, और हम उसके लिए न जाने कितने प्रयत्न भी करते हैं, कई बार ठगे भी जाते हैं इस सिलसिले को लेकर। तो अपने दिमाग में ये बात हमेशा के लिए निकाल दी कि आपके जो कर्म है, आपकी जो ईमानदारी है, आपकी जो दृढ़ निश्चयता है, यही आपका जीवन में हमेशा अच्छे दिन बनाए रखेगी। अभी वर्तमान भी अच्छा है, भविष्य भी अच्छा है और आने वाला हर एक पल आपका अच्छा है, क्योंकि ईश्वर की भूमि है, ईश्वर की ईश्वर की सत्ता है और उसमें सब कुछ अच्छा है, कुछ भी बुरा नहीं है। बस हमारा जो नज़रिया है वही थोड़ा अलग है, थोड़ा अलग है, और उनको देखने का जो एक हमने आसपास के वातावरण से चीज़ों को देखना जो शुरू कर दिया है, इसलिए अच्छा और बुरे में हम उलझे हुए हैं।
अब आपको यहाँ से बात बहुत सी समझ नहीं आ रही होगी, तो आपको मोटे तौर पर क्लियरली आसान शब्दों में मैं समझा देता हूँ कि अच्छा और बुरे दिन जो है वो केवल हमारे कर्म, हमारी चलते रहने से ही स्थिर बने रहते हैं। रुके नहीं, अपने पॉजिटिव कर्म करते रहे, हाथ पे हाथ रख कर ना बैठे, किसी का इंतज़ार ना करें। फिर चीज़ों को प्लानिंग जो कर रहे हैं उसमें आप रुके नहीं, मतलब चीज़ों को सतत कंटिन्यू चलना जरूरी है। आप रुके नहीं, कोई भी काम करते रहे, खाली ना बैठे, दिमाग को खाली ना रखें, सतत कार्य करते रहे, जरूर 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 आपके अच्छे दिन आएंगे। अच्छा लगा लाइक करें। ओम नमः शिवाय।